दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार में लापरवाही से वाहन चलाने वाले ध्यान दे, बिना इंश्योरेंस के दुर्घटना होने पर जब्त व नीलाम होगी गाड़ी। जी हाँ, बिना थर्ड पार्टी इंश्योरेंस के वाहन चलाने पर जुर्माना तो लगेगा ही, साथ ही दुर्घटना होने पर पुलिस प्रशासन गाड़ी जब्त करके नीलामी की प्रक्रिया भी अपनाएगा। वाहन को तब तक नहीं छोड़ा जाएगा जब तक कि न्यायाधिकरण के निर्णय के अनुरूप मुआवजा नहीं मिल जाता है। इस संबंध में बिहार मोटर गाड़ी नियमावली उन्नीस सौ बानवे और बिहार मोटर वाहन दुर्घटना दावा न्यायाधिकरण नियमावली उन्नीस सौ इकसठ में वांछित संशोधन किया गया है। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि सर्वोच्च न्यायालय द्वारा वाहन से दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को मुआवजा भुगतान के निर्देश के बाद राज्य सरकार द्वारा इस दिशा में कार्रवाई की गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पूरे बिहार में यह व्यवस्था पंद्रह सितंबर से पूरी तरह से लागू हो जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में जल्द होगी चार हजार तीन सौ तिरपन राजस्व कर्मियों, सत्रह सौ अड़सठ अमीन व तीन हजार आठ सौ तिरासी डेटा एंट्री ऑपरेटर की भर्ती, राजस्व मंत्री का ऐलान। जी हां, भूमि सुधार एवं राजस्व मंत्री रामसूरत राय ने कहा कि बिहार में चार हजार तीन सौ तिरपन राजस्व कर्मचारियों, सत्रह सौ अड़सठ अंचल अमीन व तीन हजार आठ सौ तिरासी डाटा ऑपरेटर को बहाल किया जाएगा। उन्होंने आम लोगों से अपनी जमीन का कागजात दुरुस्त करने की अपील की है। साथ ही उन्होंने कहा कि राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग भूमि विवाद से जुड़े नियमों में बदलाव करने पर विचार कर रहा है। राजस्व एवं भूमि सुधार मंत्री रामसूरत राय ने शनिवार को सर्किट हाउस में मीडिया से बात करते हुए कहा कि विभाग इस बात पर गंभीरता से विचार कर रहा है कि पैतृक संपत्ति के बंटवारे में आखिर कैसे विवाद को कम किया जाए। बड़ी खबर, जेवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा ने रचा इतिहास, टोक्यो ओलंपिक में भारत को दिलाया पहला गोल्ड। जी हां, टोक्यो ओलंपिक के सोलहवें दिन भारत ने पहला गोल्ड मेडल अपने नाम कर लिया है। भारत के star javelin thrower Neeraj Chopra ने दिग्गजों को पछाड़ते हुए शानदार पारी खेली और भारत को पहला गोल्ड मेडल दिला दिया है। नीरज चोपड़ा ने भारत को फाइनल में सतासी दशमलव अंठावन मीटर का थ्रो किया और सीधे गोल्ड पर निशाना साधा। नीरज ने पहले अटेम्प्ट में सतासी दशमलव जीरो थ्री मीटर और दूसरे अटेम्प्ट में सतासी दशमलव अंठावन मीटर दूर भाला फेंका। तीसरे अटेम्प्ट में उन्होंने छिहत्तर दशमलव उनासी मीटर और चौथे, पांचवें और फाइनल यानी छठे अटेम्प्ट में अस्सी मीटर से ज्यादा थ्रो किया।
अगली बड़ी खबर, मौसम विभाग का अलर्ट, कई जिलों में बारिश के साथ वज्रपात की संभावना। जी हां, बिहार के कई जिलों में पिछले कुछ दिनों से लगातार बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटे के लिए अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग का कहना है कि मानसून की ट्रफ रेखा के कारण ऐसा सिस्टम बन रहा है जिसमें आने वाले अगले कुछ दिनों तक कई जिलों में बारिश के आसार रहेंगे। ऐसे में मौसम विभाग ने कई जिलों के लिए येलो अलर्ट भी जारी किया है। बिहार में हो रही लगातार बारिश से गंगा समेत कई नदियों का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर है। वहीं कई जिलों में बारिश के कारण बाढ़ जैसी स्थिति उत्पन्न हो चुकी है। मौसम विभाग ने कल भी कई जिलों में बारिश होने की संभावना जताई थी। साथ ही मौसम विभाग की ओर से लोगों से अपील की जा रही है कि जब बारिश हो या बिजली की गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनाई दे तो लोग पक्के मकान में शरण ले और पूरी सावधानी बरते। खुले मैदान, नदियां, जल जमा वाले क्षेत्र, आम और लीची के बागान जैसे जगहों पर बिजली गिरने की संभावनाएं अधिक होती है, यहां पर ना जाएं। बड़ी खबर, बिहार में आसमान से गिरी मौत, बांका में वज्रपात से सात समेत बिहार में नौ की गई जान। जी हां, बिहार के बांका और औरंगाबाद जिलों में शनिवार को वज्रपात से नौ लोगों की मौत हो गई। बांका जिले में वज्रपात से सात लोगों की जान गई। मृतकों में अमरपुर, चांदन और कटोरिया के दो दो और बासी का एक व्यक्ति शामिल है। वहीं औरंगाबाद जिले में दो जगहों पर ठनका गिरने से दो लोगों की मौत हो गई, वहीं चार लोग घायल भी हो गए। घटना शाम में सदर प्रखंड और मदनपुर प्रखंड में घटी। घायलों का इलाज सदर अस्पताल औरंगाबाद में किया जा रहा है। बड़ी खबर, लालू को मिलेगी राहत या जाएंगे जेल, चारा घोटाला का सबसे बड़े मामले में सी बी आई की बहस पूरी, जल्द आ सकता है फैसला। बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री सह राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से जुड़े चारा घोटाले के सबसे बड़े मामले में जल्द फैसला आने की संभावना है। मामले में सी बी आई की ओर से जारी बहस शनिवार को पूरी हो गई। अब बचाव पक्ष की ओर से बहस होनी है। बचाव पक्ष की बहस पूरी होते ही मामला फैसले पर चला जाएगा। सी बी आई के विशेष न्यायाधीश एस के शशि की अदालत ने सुनवाई की अगली तारीख नौ अगस्त निर्धारित की है। आपको बता दें कि डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस करोड़ पैंतीस लाख की अवैध निकासी से जुड़े मामले में लालू प्रसाद, पूर्व सांसद जगदीश शर्मा, डॉक्टर आर के राणा समेत एक सौ दस आरोपी ट्रायल फेस कर रहे हैं। चारा घोटाले के तिरपन मामलों में से इक्यावन मामले के फैसले आ चुके हैं। यह लालू प्रसाद से जुड़ा पांचवा और आखिरी मामला है। बड़ी खबर, जे डी यू अध्यक्ष ललन सिंह ने दिया बी जे पी को अल्टीमेटम, यू पी मणिपुर में चुनाव में सीट शेयरिंग करिए वरना अकेले लड़ेंगे चुनाव। जी हां, जे डी यू के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनते ही ललन सिंह ने अपने मिशन का ऐलान कर दिया है। पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिलाना है, लिहाजा बी जे पी को खुले मंच से अल्टीमेटम दे दिया है। मणिपुर और उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं। बी जे पी जे डी यू के साथ सीट शेयरिंग करने वरना नीतीश मॉडल के नाम पर जे डी यू अकेले चुनाव लड़ने को तैयार है। ललन सिंह ने साफ कर दिया कि वे पार्टी को चलाने का तरीका भी बदलेंगे।
अब आर सी पी सिंह के तर्ज पर नहीं बल्कि नए तरीके से पार्टी काम करेगी। बड़ी खबर, टोक्यो ओलंपिक के ब्रॉन्ज मेडल मैच में बजरंग पुनिया की शानदार जीत, कजाकिस्तान के पहलवान को आठ जीरो से हराया। जी हां, टोक्यो ओलंपिक में इंडियन रेसलर बजरंग पुनिया ने फ्री स्टाइल कुश्ती के पैंसठ किलोग्राम के कैटेगरी में जीत हासिल कर भारत की झोली में एक और मेडल डाल दिया है। टोक्यो ओलंपिक में भारत का यह सातवां मेडल है। बजरंग पुनिया ने कजाकिस्तान के दौरान नियोजोबाव को को आठ जीरो से हराकर कांस्य पदक हासिल किया है। भारत ने इसके साथ ही सबसे सफल रहे दो हज़ार बारह लंदन ओलंपिक के मेडल रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। बड़ी खबर, बिहार में अब बी डी ओ और डी डी सी से छीनने जा रहा है पावर, सभी जिलों में तैनात होंगे नए पदाधिकारी। जी हां, बिहार सरकार सभी जिलों में तैनात डी डी सी यानी कि उप विकास आयुक्त और बी डी ओ का पावर छीनने जा रही है। पंचायती राज विभाग को पंचायत राज अधिनियम में संशोधन के गजट प्रकाशन का इंतजार है। जैसे राजपत्र का प्रकाशन होगा, इन दोनों अधिकारियों का पावर छिन जाएगा और सरकार सभी जिलों में नए पदाधिकारियों की तैनाती करेगी। दरअसल बिहार सरकार जिला परिषद से डी डी सी और पंचायती समिति से बी डी ओ को बेदखल करने जा रही है। उप विकास आयुक्त की जगह बिहार के सभी जिला परिषदों में जिला परिषदों में नए मुख्य कार्यपालक पदाधिकारियों की तैनाती होगी, जबकि पंचायती समिति के कार्यपालक पदाधिकारी की जिम्मेदारी अब बी डी ओ से छीन कर वहां के पंचायती राज पदाधिकारी को दे दी जाएगी। अगली बड़ी खबर, आज से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाएंगे पटना नगर निगम के कर्मी, समान काम के बदले समान वेतन की मांग। जी हां, आज यानी रविवार से पटना नगर निगम के कर्मचारी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर चले जाएंगे। चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी संघ के महासचिव नंद किशोर दास ने इसका ऐलान कर दिया है। चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी संघ के महासचिव नंद किशोर दास ने बताया कि निगम कर्मियों की कई मांगे हैं, उसमें यह मुख्य है कि निगम के दैनिक कर्मचारियों की सेवा नियमित की जाए और उन्हें समान काम के बदले समान वेतन का भुगतान किया जाए। साथ ही अठारह हजार रुपये मासिक मजदूरी देने का आदेश भी दिया जाए। चतुर्थ वर्गीय कर्मचारी संघ ने यह भी जानकारी दी है कि ई पी एफ की गड़बड़ी दूर करना काफी अहम है। साथ ही प्राइवेट कंपनी द्वारा मनमाने तरीके से कर्मियों के हटाने पर भी रोक लगना बहुत जरूरी है। इसके अलावा भी और कई मांगे हैं जिसको लेकर नौ अगस्त से पटना नगर निगम के कर्मचारी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाएंगे। बड़ी खबर, सड़क दुर्घटना में मुआवजे को लेकर पुराना पेच खत्म, अब एक व्यक्ति की मौत पर भी सरकार देगी पाँच लाख रुपए। जी हां, बिहार में सड़क दुर्घटना में होने वाली मौत को लेकर मुआवजा नीति में नीतीश सरकार ने बड़ा बदलाव किया है। नीतीश कैबिनेट की बैठक में जो एजेंडे पास किए गए हैं उनमें सड़क दुर्घटना में हुई मौत के मामलों में मृतक के आश्रितों को मुआवजा देने की नीति में बदलाव किया गया है। अब एक व्यक्ति की मौत भी अगर सड़क दुर्घटना में होती है तो उसके आश्रितों को सरकार पाँच लाख रुपए मुआवजा देगी। पहले एक व्यक्ति की मौत पर मुआवजे को लेकर पेंच फंस जाता था।
बड़ी खबर, दस अगस्त से फिर से चलने लगेगी ये पैसेंजर ट्रेनें, देखिए लिस्ट। जी हां, यात्रियों की सुविधा को देखते हुए पूर्व मध्य रेलवे ने पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन फिर से बहाल किया है। दस अगस्त यानी मंगलवार से नेताजी सुभाष चंद्र बोस गोमो जंक्शन और डेहरी ऑन सोन के मध्य पैसेंजर स्पेशल ट्रेन का परिचालन प्रारंभ किया जा रहा है। इन ट्रेनों का परिचालन अगले आदेश तक जारी रहेगा। बड़ी खबर, राज्य में ड्राइवरों के लिए तय होगा गाड़ी चलाने का समय, केंद्र ने बिहार सरकार को भेजे पत्र में कही ये बात। जी हां, सड़क हादसों में कमी लाने के लिए व्यावसायिक वाहनों की निगरानी बढ़ेगी। व्यावसायिक वाहन चलाने वाले ड्राइवर के काम के घंटे भी तय किए जाएंगे। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय ने इस बाबत बिहार समेत अन्य राज्यों को पत्र लिखकर ड्राइवरों के काम के घंटे तय करने का निर्देश दिया है। दरअसल समीक्षा के क्रम में पाया गया कि अधिक संख्या हादसों में सार्वजनिक वाहन शामिल होते हैं। इनमें लंबी दूरी तय करने वाले ट्रक, बस आदि की संख्या सबसे अधिक है। अंतर्राज्यीय परिवहन सेवा में ड्राइवरों को लगातार कई कई घंटे वाहन चलाना पड़ता है। थकावट से दुर्घटना की आशंका बढ़ जाती है। अभी तक सार्वजनिक वाहनों के ड्राइवरों के लिए गाड़ी चलाने का निश्चित समय तय नहीं है। ऐसे में केंद्र ने राज्यों को सार्वजनिक वाहनों के ड्राइवरों के गाड़ी चलाने का घंटा तय करने का निर्देश दिया है। बड़ी खबर, गोपालगंज हवाई अड्डे को चालू करने की तैयारी, बिहार के कई शहरों में शुरू होगी हेलीकॉप्टर सर्विस। जी हां, बिहार के गोपालगंज के हवाई अड्डे को चालू करने की कवायद तेज होती दिख रही है। पटना के लोकनायक जयप्रकाश नारायण एयरपोर्ट, गया के बोधगया एयरपोर्ट और दरभंगा एयरपोर्ट के बाद यह चौथा हवाई अड्डा जल्द ही ऑपरेशन होने की उम्मीद है। इसी के साथ ही राज्य के कई शहरों के बीच हेलीकॉप्टर सर्विस भी शुरू किए जाने की उम्मीद है। दरअसल सरकार राज्य के प्रमुख पर्यटन स्थलों को हेलीकॉप्टर सेवाओं से जोड़ने की योजना बना रही है। हथुआ स्थित सवैया हवाई अड्डे के रन के लिए मरम्मत व परिचालन गतिविधियों में तेजी लाने की मांग को लेकर सांसद डॉक्टर आलोक कुमार सुमन ने नागर विमान मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से मिले हैं। साथ ही आपको बता दें कि बिहार के पर्यटन स्थलों को हेलीकॉप्टर से जोड़ने की महत्वाकांक्षी योजना समेत अन्य बिंदुओं पर केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी के साथ राज्य के पर्यटन मंत्री नारायण प्रसाद ने विभागीय बैठक की। इसमें स्वदेश दर्शन योजना, प्रसाद योजना, Ramayan circuit, Jain circuit, hotel प्रबंधन समेत बिहार में हेलीकॉप्टर के माध्यम से पर्यटक स्थल को जोड़ने की योजना पर चर्चा हुई है। और अंत की बड़ी खबर, अब सिंगल डोज से भागेगा कोरोना, इस कंपनी की वैक्सीन को भारत में मिल गई है स्वीकृति, बिहार के लोगों को भी इंतजार। जी हां, कोरोना को हराने के लिए लगातार आ रही वैक्सीन से सरकार से लेकर आम लोग गदगद है। इसी कड़ी में अब एक और हथियार भारत को मिल गया है। अमेरिकी pharma company Johnson and Johnson के सिंगल डोज वाली वैक्सीन को भारत में आपातकालीन इस्तेमाल की मंजूरी मिल गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कल शनिवार को ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। इस तरह से यह भारत में उपलब्ध चौथी वैक्सीन हो गई है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि सभी पंद्रह मुख्य खबरों में सबसे अच्छी खबर आपको कौन सी लगी है, आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।